हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे channel Tim Ratan में। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एक ही gmail id से आप अपना दूसरा नया youtube channel kaise bana सकते हैं और channel बनाने के बाद आपको अपने youtube channel पे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सेटिंग को करना होता है। क्योंकि फ्रेंड, channel बनाना तो इजी काम होता है, लेकिन channel बनाने के बाद आपको अपने youtube channel पे कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग को करना होता है। तो फ्रेंड, अगर आप सीखना चाहते हैं कि आप एक ही gmail id से आप अपना दूसरा नया youtube channel kaise bana सकते हैं और channel बनाने के बाद आपको अपने youtube channel पे कौन-कौन से ज़रूरी सेटिंग को करना होता है, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर सर्च वाले आइकन में आपको youtube स्टूडियो लिख के सर्च कर लेना है। youtube स्टूडियो लिख के सर्च करने के बाद यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ही ऑप्शन आ जाता है youtube स्टूडियो का। इसी में आपको एक ऑप्शन मिल जाता है साइन इन का, तो आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपका जो पुराना वाला youtube channel है वो इस तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर सबसे ऊपर के साइड आपको थ्री डॉट वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से अब आपको डेस्कटॉप साइट पे सेलेक्ट कर लेना है। डेस्कटॉप साइट पे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे के साइड आपको एक सेटिंग का आइकन दिखेगा। नीचे के साइड यहाँ पर इस सेटिंग वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको channel वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद इस channel वाले ऑप्शन में ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है एडवांस सेटिंग का, आपको एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद एडवांस सेटिंग में यहाँ पर सबसे नीचे के साइड आपको आ जाना है और यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड एक ऑप्शन मिलता है मैनेज youtube अकाउंट का, आपको मैनेज youtube अकाउंट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रिएट ए न्यू channel का, आपको इस क्रिएट ए न्यू channel पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने नया channel क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर नीचे के साइड channel नेम वाले बॉक्स में आपको अपने नए channel का नाम यहाँ पर लिख देना है। अपने नए channel का नाम लिखने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको इस बॉक्स वाले ऑप्शन पे आपको टिक मार्क कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारा नया channel क्रिएट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर सबसे ऊपर के साइड आपको अपने channel के लोगो वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको स्विच अकाउंट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपने जो नया channel क्रिएट किया है उस channel पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा नया channel यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर सबसे ऊपर के साइड ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कस्टमाइज channel का।
आपको इस कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पर हमारा चैनल तो क्रिएट हो चुका है, लेकिन अब इस चैनल में हमें कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग को करना होगा जिससे कि हमारा चैनल यहाँ पर पूरी तरह से कंप्लीट हो सके। तो यहाँ पर सबसे नीचे के साइड आपको एक सेटिंग वाला आइकन मिलेगा, आपको इस सेटिंग वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सबसे फर्स्ट में आपको ऑप्शन मिलता है जनरल का, और जनरल में ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है करेंसी का। तो करेंसी में यहाँ पर आपको यूएसडी यूएस डॉलर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको ऑप्शन मिलता है चैनल का, आपको चैनल पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ऑप्शन मिलता है बेसिक इन्फॉर्मेशन का। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन में यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ऑप्शन आपको मिलता है कंट्री ऑफ रेजिडेंस का। आपको इस कंट्री ऑफ रेजिडेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इंडिया को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप किसी और कंट्री से हैं तो आप अपनी कंट्री को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन मिलता है कीवर्ड का। तो कीवर्ड में आपको अपने चैनल का नाम लिख देना है, आप जिस कैटेगरी का चैनल बनाना चाहते हैं उस कैटेगरी को भी लिख देना है और आपको अपने चैनल से मिलता जुलता नाम यहाँ पर आपको कीवर्ड में लिख देना है। कीवर्ड में लिखने का फ़ायदा ये है कि जब कोई भी उस कीवर्ड को यूट्यूब पर सर्च करेगा तो आपका जो youtube channel है वो यूट्यूब के सर्च लिस्ट में आने की संभावना सबसे ज़्यादा रहेगी। इसलिए आपको हमेशा कीवर्ड में अपने चैनल का नाम, अपने चैनल का कैटेगरी और अपने चैनल से मिलता जुलता नाम को यहाँ पर कीवर्ड में लिख देना है। यहाँ पर आपको इस तरीके से लिखते जाना है। इसके बाद आपके कीबोर्ड में ही यहाँ पर नीचे के साइड इस एरो वाले आइकन पे आपको क्लिक करते जाना है। तो इस तरह से यहाँ पर आपका कीवर्ड लिखाते जाएगा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर कीवर्ड में बहुत सारे कीवर्ड को लिख लेना है। इसके बाद यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन के बाद अब सेकंड में ऑप्शन आता है एडवांस सेटिंग का। आपको इस एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड आ जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है do you want to set your channel as made for kids, यानी कि अगर आप ऐसा कोई वीडियो बना रहे हैं जो कि बच्चों के लिए है या फिर आप ऐसा कोई वीडियो बना रहे हैं जो कि सभी देख सकते हैं, जैसे बच्चे भी देख सकते हैं, हर कोई देख सकता है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर सेकेंड नंबर वाले option no set this channel as not made for kids, आपको इस ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और अगर आप कार्टून वीडियो बनाते हैं और आप चाहते हैं कि सिर्फ बच्चे ही देखते हैं कार्टून वीडियो, तो आप उसके लिए यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आपको यहाँ पर सेकेंड नंबर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड आ जाना है। नीचे के साइड आने के बाद यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक कैप्शन, आपको इस वाले ऑप्शन को यहाँ से टिक मार्क कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड आ जाना है और नीचे के साइड आने के बाद यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट वाले ऑप्शन को यहाँ से आपको सेलेक्ट इस तरह से कर लेना है। इसके बाद क्लिप को भी आपको इस सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर के साइड तीसरे नंबर पर ऑप्शन मिलता है फीचर एलिजिबिलिटी का। आपको फीचर्स एलिजिबिलिटी पे यहाँ पर क्लिक करना है। फीचर्स एलिजिबिलिटी में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, स्टैंडर्ड फीचर्स, इंटरमीडिएट फीचर्स और एडवांस फीचर्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है स्टैंडर्ड फीचर्स, वो यहाँ पर इनेबल रहता है और हमें यहाँ पर दो फीचर्स, इंटरमीडिएट फीचर्स और एडवांस फीचर्स को इनेबल करना होगा। तो इंटरमीडिएट फीचर्स को इनेबल करने के लिए आपको यहाँ पर साइड में एलिजिबल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड वेरीफाई फ़ोन नंबर इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको नीचे के साइड एक ऑप्शन मिलता है how should be delivered the verification code, यानी कि जो ओटीपी आएगा वो किस तरह से आएगा, टेक्स्ट में आएगा या फिर कॉल में। तो आप यहाँ पर सिंपली टेक्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि मैसेज में आपका ओटीपी आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको ऑप्शन मिलता है सेलेक्ट योर कंट्री का। तो सेलेक्ट योर कंट्री में आपको इंडिया को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप किसी दूसरे कंट्री से हैं तो आपको अपने कंट्री को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको ऑप्शन मिलता है what is your phone number का। तो ध्यान रहे कि आप एक मोबाइल नंबर से सिर्फ दो ही youtube channel को वेरीफाई कर सकते हैं। तो अगर आपने एक मोबाइल नंबर से दो youtube channel को पहले भी वेरीफाई कर लिए हैं तो यहाँ पर आप दूसरे मोबाइल नंबर को भर के वेरीफाई कर सकते हैं। आपके फैमिली में किसी का भी मोबाइल नंबर आप भर के यहाँ से इसे वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको what is your phone number में अपना मोबाइल नंबर भर लेना है। इसके बाद यहाँ से आपको गेट कोड पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा ओटीपी आ चुका है। तो यहाँ पर नीचे के side enter your six digit verification code वाले ऑप्शन में आपको उस ओटीपी को भर देना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारा जो फ़ोन नंबर है वो वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा सेकंड नंबर वाला जो ऑप्शन है इंटरमीडिएट फीचर्स वो यहाँ पर इनेबल हो चुका है। इनेबल करने के बाद यहाँ पर अब आप अपने चैनल में 15 मिनट से ऊपर का वीडियो अपलोड कर पाएंगे, अपने वीडियो में थंबनेल लगा पाएंगे, आप अपने चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग कर पाएंगे। तो ये बेनिफिट आपको यहाँ पर इंटरमीडिएट फीचर्स में मिलता है। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको ऑप्शन मिलता है एडवांस फीचर्स का, तो इसे भी आपको इनेबल करना होता है। तो इनेबल करने के लिए आपको यहाँ पर एलिजिबल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सेस फीचर्स का। तो इसे इनेबल करने के लिए जो सेकेंड नंबर वाला ऑप्शन है इंटरमीडिएट फीचर्स, ये यहाँ पर आपका इनेबल होना चाहिए और उसके साथ आपके पास कोई वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, जैसे कि पैन कार्ड, ड्राइवरी लाइसेंस, या फिर आप वीडियो वेरिफिकेशन से भी इसे इनेबल कर सकते हैं, या फिर चैनल हिस्ट्री के द्वारा आप इसे इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे इजी ऑप्शन होता है वो वैलिड आईडी होता है। अगर आपके पास ड्राइवरी लाइसेंस है या फिर पैन कार्ड है तो आपका जो ये तीसरा वाला ऑप्शन है एडवांस फीचर्स, ये बहुत जल्दी इनेबल हो जाता है। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको यहाँ पर एक्सेस फीचर्स पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन आते हैं। पहला ऑप्शन है यूज वीडियो वेरिफिकेशन, यानी कि वीडियो कॉल के द्वारा आप इसे वेरीफाई कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है यूज योर वैलिड आईडी। तो वैलिड आईडी में आपके पास पैन कार्ड, पासपोर्ट या फिर ड्राइवरी लाइसेंस होना चाहिए जिसके थ्रू आप इसे वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर तीसरे नंबर पर ऑप्शन आता है बिल्ड चैनल हिस्ट्री। अगर आपका youtube channel दो मंथ से ज़्यादा हो जाता है, यानी कि आपका चैनल लगभग दो महीना पुराना है, तभी आप यहाँ पर चैनल हिस्ट्री के द्वारा इसे वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका चैनल यहाँ पर बिल्कुल नया है और आप इसे इनेबल करना चाहते हैं, वेरीफाई करना चाहते हैं, तो अगर आपके पास ड्राइवरी लाइसेंस है, पैन कार्ड है या पासपोर्ट है, तो आप यहाँ पर यूज योर वैलिड आईडी पे सेलेक्ट करके आप इसे बहुत ही ईजी तरीके से वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको इस तरीके से इसे वेरीफाई कर लेना है। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर अभी वेरीफाई नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको साइड में चैनल के बाद एक ऑप्शन मिलता है अपलोड डिफ़ॉल्ट का। आपको यहाँ पर अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड डिफ़ॉल्ट में ही सबसे फर्स्ट में ऑप्शन मिलता है बेसिक इन्फॉर्मेशन का। बेसिक इन्फॉर्मेशन में यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ऑप्शन मिलता है टाइटल का, या इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है डिस्क्रिप्शन का। तो जैसे कि आप अपने हर वीडियो में अपने सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक ऐड करते हैं, तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में अपने सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक अगर आप यहाँ पर ऐड करके रख देते हैं तो आपको अलग से हर वीडियो में आपको अपने फेसबुक, इंस्टाग्राम, अपने सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक ऐड नहीं करना पड़ेगा। तो अगर चा, आप चाहते हैं तो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में अपने सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड एक ऑप्शन मिलता है विजिबिलिटी का। आपको यहाँ पर विजिबिलिटी पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसे अनलिस्टेड पे सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर विजिबिलिटी में पब्लिक रखेंगे तो जब आप अपने youtube channel पे वीडियो को अपलोड करेंगे तो आपका वीडियो अपलोड होते ही तुरंत पब्लिक हो जाएगा, जिससे कि आपको अपने वीडियो में थंबनेल लगाने का भी टाइम नहीं मिलेगा। इसलिए आपको विजिबिलिटी में हमेशा अनलिस्टेड को सेलेक्ट करके रखना चाहिए और आपको अपने youtube channel पे वीडियो अपलोड करना चाहिए। और उस वीडियो अपलोड करने के बाद आपको अपने वीडियो में थंबनेल लगाने का भी टाइम मिल जाएगा और आपके वीडियो को प्रिपेयर होने में भी टाइम मिल जाएगा, जिससे कि आपका वीडियो बूस्ट होगा। इसलिए आपको हमेशा यहाँ पर विजिबिलिटी में अनलिस्टेड को सेलेक्ट करके रखना चाहिए और वीडियो अपलोड करने के बाद ही आपको विजिबिलिटी को पब्लिक करना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर ऊपर के साइड आपको ऑप्शन मिलता है एडवांस सेटिंग का, आपको एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे फर्स्ट में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कैटेगरी का, आपको यहाँ पर कैटेगरी पे क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ से आपको अपने चैनल के कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है। आप किस कैटेगरी का चैनल बना रहे हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से अपने कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन मिल जाता है वीडियो लैंग्वेज का। तो आप किस लैंग्वेज में अपना वीडियो बनाते हैं तो आप यहाँ पर वीडियो लैंग्वेज पे क्लिक करके अपना लैंग्वेज यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे कि मैं हिंदी में वीडियो बनाता हूँ तो मैं यहाँ से हिंदी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको ऑप्शन मिलता है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज का। तो आप अपने टाइटल और डिस्क्रिप्शन को किस लैंग्वेज में रखते हैं, तो मैं जैसे हिंदी में रखता हूँ तो मैं यहाँ से हिंदी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप भी अपने अकॉर्डिंग अपने लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको ऑप्शन मिलता है कमेंट का। यहाँ पर आपको अलाउ ऑल कमेंट पे अगर आप सेलेक्ट रखना चाहते हैं, जैसे कि कोई भी कमेंट कर सकता है आपके वीडियो में, तो आपको अलाउ ऑल कमेंट पे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको साइड में इस तरीके से आ जाना है और यहाँ पर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कम्युनिटी का। आपको कम्युनिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आपको नीचे के साइड आ जाना है और नीचे के साइड आने के बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे में एक ऑप्शन मिलता है ब्लॉक लिंक का, आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपके वीडियो में कोई भी स्पैम लिंक या अपने youtube channel का लिंक आपके वीडियो में कमेंट ना करे तो यहाँ पर आपको ब्लॉक लिंक वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड ऑप्शन मिल जाता है सेव का, आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारे चैनल में सभी सेटिंग कंप्लीट हो चुके हैं। उसके बाद आपको अपने चैनल के प्रोफाइल में अपने चैनल का लोगो लगाने के लिए या फिर आपको अपने चैनल के बैनर में फ़ोटो लगाने के लिए आपको दो तरह से ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन मिलता है आप youtube स्टूडियो से ही अपने चैनल के प्रोफाइल में अपने चैनल का लोगो लगा सकते हैं, बैनर लगा सकते हैं, या फिर आप youtube एप्लीकेशन से भी आप अपने चैनल के प्रोफाइल में अपने चैनल का लोगो लगा सकते हैं, अपने चैनल के बैनर में फ़ोटो लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको साइड में एक ऑप्शन मिलता है कस्टमाइज़ का, आपको इस कस्टमाइज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर के साइड ब्रांडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने चैनल का लोगो लगाने का ऑप्शन मिल जाता है, आपको अपने चैनल में बैनर फोटो लगाने का ऑप्शन मिल जाता है, आपको अपने वीडियो में वाटर मार्क लगाने का भी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। और दूसरा जो ऑप्शन मिलता है आपको youtube एप्लीकेशन से, तो चलिए आपको youtube एप्लीकेशन में जाकर वहाँ भी आपको बता देता हूँ कि आप अपने चैनल के लोगो कैसे लगा सकते हैं, अपने चैनल का बैनर कैसे लगा सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर मैंने youtube एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पर सबसे ऊपर के साइड आपको अपने चैनल के प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। अगर यहाँ पर आपके नया चैनल का प्रोफाइल आइकन नहीं दिख रहा है तो सिंपली आप अपने पुराने वाले चैनल के आइकन पे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने पुराने वाले चैनल के साइड में आपको इस छोटे से एरो वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने नए चैनल वाले ऑप्शन पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर सबसे ऊपर के साइड अब आपको फिर से अपने चैनल वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ पर अब आपको YOUR channel पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड साइड में आपको इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सबसे ऊपर के साइड ही आपको अपने चैनल के प्रोफाइल में लोगो लगाने का ऑप्शन मिल जाता है। तो लोगो लगाने के लिए आप इस कैमरे वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और आप अपने फ़ोन की गैलरी से अपने चैनल का लोगो सेलेक्ट कर लेंगे। लोगो सेलेक्ट करने के बाद आपको इस स्क्वायर वाले बॉक्स के अंदर इस तरीके से आपको पूरा परफेक्ट इस तरीके से सेट कर देना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको सेव एज प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारे चैनल में हमारे चैनल का लोगो लग चुका है। इसके बाद आपको अपने चैनल के बैनर में फ़ोटो लगाने के लिए आपको यहाँ पर इस कैमरे वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर अब आपको अपने फ़ोन की गैलरी से उस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है जिस फ़ोटो को आप अपने चैनल के बैनर में लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमने फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया है। अब इस फ़ोटो को यहाँ पर जो ऑल डिवाइस लिखा है, जो छोटा सा बॉक्स बना हुआ है, इस बॉक्स के अंदर आपको इस तरीके से अपने फ़ोटो को सेट कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा फ़ोटो जो है वो किस तरह से यहाँ पर सेट हो चुका है। इसके बाद ऊपर के साइड आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे चैनल के बैनर में हमारा जो फ़ोटो है वो लग चुका है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक और सेटिंग बता देता हूँ। यहाँ पर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा हैंडल का। तो इस हैंडल वाले ऑप्शन पे यहाँ पर आपको इस पेंसिल वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा हैंडल है वो थोड़ा सा लंबा लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको हैंडल में अपने सिंपली अपने चैनल का ही नाम को यहाँ पर लिख देना है। तो उसके लिए आप यहाँ पर इसे थोड़ा सा एडिट कर देंगे और यहाँ पर आपको अपने चैनल का नाम लिख देना है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो चैनल का नाम हमने बनाया है वो हैंडल यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर आप कुछ दूसरा भी यहाँ पर डाल के देख सकते हैं, कोई नंबरिंग सिस्टम इस तरीके से, ये भी अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो हैंडल है ये अवेलेबल है। तो इसे चलिए हम ले लेते हैं। तो इस यहाँ पर नीचे के साइड आप सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हमारा जो हैंडल है वो चेंज हो चुका है और यहाँ पर हमारे चैनल के जो लिंक है उसमें भी हमारा हैंडल ऐड होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे के साइड चैनल यूआरएल जो लिंक है हमारा, उस हमारे लिंक में यहाँ पर हमारे चैनल का नाम इस तरीके से आ गया है। तो इस तरीके से आप अपने चैनल के लिंक भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप अपने एक gmail id से दूसरा नया चैनल बना सकते हैं और नया चैनल बनाने के बाद आपको इस तरीके से सभी ज़रूरी सेटिंग को कर लेना है।
वीडियो हेल्पफुल लगी हो, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड एंड फैमिली में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।